जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में जो विशिष्ट जानकारी है, इससे संबंधित हमने दो पार्ट ऑलरेडी कर लिया है। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, चाहे UP पुलिस कांस्टेबल में, यूपीएसआई में या फिर UP पुलिस के अन्य किसी भी एग्जाम में, सभी का सभी हम लोग डिटेल से कर रहे हैं। क्वेश्चन का डिटेल भी हम लोग जानते हुए चल रहे हैं। दो पार्ट हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, यदि आप नहीं देखें तो ज़रूर देखिएगा। एग्जाम एकदम सर पे है तो आप क्लास को पूरा देखिएगा, कितना सही होता है आपको बताना भी है कमेंट में। चाहे कांस्टेबल का एग्जाम हो, यूपीएसआई आने वाला हो या फिर Radio Operator, सबके लिए यह क्लास बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए, और अभी तक देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो करना ही है। चैनल को सब्सक्राइब वाला दबा करके घंटे के निशान को दबा करके आल वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, तभी नोटिफिकेशन मिलेगा। कमेंट करके लाइक भी वीडियो कर देना है। और देखिए, आप सभी लोग Mentalaptitude का जो टॉपिक खोज रहे हैं तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं UP पुलिस एसआई कांस्टेबल या फिर अन्य एग्जाम में, हमने डिटेल बता करके उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराया है, आप देख सकते हैं। यह सब वीडियो आपको 1.2 दिख रहा है, इस समय पाँच छः सात के तक पहुंच गया है, तो बहुत सारे लोग देख रहे हैं। आप भी देखिए, आप एक नज़र यहाँ पर देख सकते हैं Mentalaptitude यानी कि मानसिक अभिरुचि वाला टॉपिक। उसके अलावा यह जो जीएस वाला सेक्शन है यह भी सब में कॉमन रूप से है, तो इसको ज़्यादा तो नहीं, फिर भी हमने बहुत सारा चैप्टर करा रखा है, आप भी ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और Radio Operator वालों के लिए थोड़ी साइंस भी है। और Teligram पर आप ज़रूर जुड़िएगा। Teligram पर आपको यही सर्च करके जुड़ना है, आपको पीडीएफ यहाँ पर ही मिलती है, और या फिर नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पर हिंदी की बहुत सारी क्लासेस उपलब्ध है, एक बार आप प्लेलिस्ट जा करके चेक करिए। बहुत हो गया बातचीत, अब बढ़ते हैं काम की ओर। चलिए, हम लोग 70 क्वेश्चन तक पार्ट टू में कर चुके थे, ठीक है। तो पार्ट तीन जो है हम लोग 70 क्वेश्चन से आगे बढ़ना है इकहत्तरवें क्वेश्चन से। देखिए आपके सामने इकहत्तरवां क्वेश्चन आ चुका है, और क्वेश्चन नंबर पहला जो यहाँ पर कह रहा है वह कह रहा है, एक सेकेंड भाई, सत इकहत्तरवां है, खाली स्थान भरना है। एक रंग बिरंगा और मंत्रमुग्ध कर देने वाला मेला है जो प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश के मेरठ में होली के कुछ दिन बाद मनाया जाता है। बढ़िया क्वेश्चन है और UP पुलिस कांस्टेबल में ही पूछा गया है। तो आप सभी को बता दें इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नौचंदी मेला, ठीक है। नौचंदी मेला कहाँ मनाया जाता है? मेरठ में। और कुंभ आपको पता है, कुंभ टोटल चार जगहों पर लगता है पूरे भारत में। पहला जगह है प्रयागराज, यानी कि पहले का इलाहाबाद, वर्तमान में प्रयागराज, गंगा नदी के किनारे। दूसरा है नासिक में लगता है, ठीक है।
और यहाँ पर तीसरा जो लगता है वह है हरिद्वार। हरिद्वार कहाँ पड़ता है? यूके में। यूके बोले तो उत्तराखंड है, लंदन वाला नहीं, ठीक है, हरिद्वार। और चौथा है उज्जैन, उज्जैन शिप्रा नदी किनारे। चार जगह कुंभ लगता है, प्रयाग, नासिक, हरिद्वार, उज्जैन, ठीक है। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके सामने, क्वेश्चन नंबर बहत्तर। यह भी कांस्टेबल में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित जिला कौन सा है? तो हमने आपको पहले और दूसरे पार्ट में डिटेल से बताया था कि जो UP का नक्शा है बुंदेलखंड से जो सात जिले या फिर जितने जिले लगते हैं सभी का हमने नाम बताया था, कौन-कौन पड़ोसी हैं सभी को हमने डिटेल बता रखा है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा महोबा, ठीक है। महोबा, महोबा हो गया, ललितपुर हो गया, झांसी हो गया, बांदा, यह सब क्या है, यह सब आ जाते हैं बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में। तो सही जवाब सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यहाँ पर पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना परसेंट है? तो UP का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग सात दशमलव तीन परसेंट है, ठीक है। तो यह फैक्ट है, आपको इसको याद रखना है। तिहत्तर का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चौहत्तरवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? तो चौहत्तर बताइए, चौहत्तर का सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, मथुरा का जो आसपास का क्षेत्र है सूरसेन नाम से जाना जाता था, ठीक है। और यह क्या थी? यह मथुरा की राजधानी थी। और इसके अलावा अन्य भी कई राज्य हैं, जैसे मत्स्य, मत्स्य इसकी राजधानी क्या थी? विराट नगर थी, विराट थी, ठीक है, विराट नगर राजधानी थी। इसके अलावा पांचाल की बात करें तो पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी, जो कि बरेली और बदायूं वाला क्षेत्र लगता है। बिहार जो अंग है तो अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा थी। अंग कहाँ पर? बिहार में, ठीक है। तो आपको इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पहली बार अठारह सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान के संपादक कौन थे? तो जब संपादक की बात आ गई तो जितने भी महत्वपूर्ण संपादक हैं उनकी पत्र पत्रिकाएं हैं हमने प्लेलिस्ट में लगा रखा है, उसको देखिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन मिलता है, एक क्वेश्चन बोले तो दो नंबर आपको यहाँ से मिलने वाला है, ठीक है, दो ढाई नंबर। तो हिंदुस्तान जो पत्रिका है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन है? मदन मोहन मालवीय, ट्रिपल एम, ठीक है, मदन मोहन मालवीय। और मदन मोहन मालवीय के बारे में पूछे तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? प्रयाग में ही हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, ठीक है। और इन्होंने उन्नीस सौ सोलह में किसकी स्थापना की? B H U, Banaras Hindu university.
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस वर्ष, UP में किस वर्ष में सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग करना कानूनी तौर पर अनिवार्य कर दिया गया था? तो पहले भी यह क्वेश्चन इसी से संबंधित आ चुका है। तो जो है कि उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इसको अनिवार्य कर दिया गया था। कांस्टेबल में पूछा है, आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 120 क्वेश्चन के आसपास है। खाली स्थान फैजाबाद में एक प्रमुख संगीतकार थे जिन्होंने शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली टप्पा शैली का विकास किया था। तो टप्पा शैली का विकास यहाँ पर किसने किया था? तो मुश्तरी बाई थी जो कि फैजाबाद की संगीतकार थी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से बुंदेलखंड का लोकप्रिय गीत कौन सा है? तो बुंदेलखंड पहुँचे तो आल्हा रुदल के यहाँ हम लोग को पहुँच ही जाना है। तो आल्हा रुदल यानी कि आल्हा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। इसका जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? तो सबसे पुराना विश्वविद्यालय क्या हो जाएगा? इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, यानी कि इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। स्थापना पूछ दे तो इसकी स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ, नोट एक सेकेंड, स्थापना कब हुआ था? अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में, ठीक है। और इसको पूर्व के ऑक्सफोर्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व का ग्रास के नाम से जाना जाता है? तो पूर्व का ग्रास किसे कहा जाता है? अभी ऊपर क्वेश्चन आ गया है। तो एक सेकेंड, यह जो है यह पूर्व का, इसको क्या कहते हैं? पूर्व का ऑक्सफोर्ड, लेकिन यहाँ पर क्या पूछा है? पूर्व का ग्रास, बोले तो घास। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी कन्नौज सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। इक्यासीवां आता है और बोलता है कि प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो फतेहपुर सीकरी में इनका शेख सलीम चिश्ती का दरबार स्थित है, ठीक है। और से अगर पूछ दे फतेहपुर सीकरी कहाँ है, बहुत सारे लोग यहाँ पर नहीं जानते हैं। बताइए फतेहपुर सीकरी कहाँ है, कहाँ पर है? राजस्थान में है, गलत जवाब। यह आगरा में है, आगरा के समीप है, ठीक है। तो आगरा के समीप क्या है? फतेहपुर सीकरी। और बात करें यहाँ पर अकबर ने और भी बहुत सारी इमारत बनवाया था, जैसे अकबर ने, जैसे पंचमहल हो गया, ठीक है। पंचमहल के अलावा, इसके अलावा जो बुलंद दरवाज़ा हम लोग सुनते हैं, बड़ा दरवाज़ा बुलंद, बुल बुलंद सही लिख लीजिए आप लोग, बुलंद दरवाज़ा हो गया, ठीक है। यह सब अकबर के द्वारा प्रसिद्ध बनाई गई इमारतें हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प यानी कि फूल कौन सा है? तो UP का जो राजकीय पुष्प है वह है पलाश, टेसू भी कहा जाता है। तिरासी है, देखिए यह क्वेश्चन, हॉकी दिग्गज मेजर ध्यानचंद्र जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो हॉकी के जो दिग्गज खिलाड़ी थे इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, इलाहाबाद, यानी कि प्रयागराज में हुआ था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौरासी आएगा और कह रहा है कि मुंशी प्रेमचंद्र का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो मुंशी प्रेमचंद्र जी का जन्म हुआ था वाराणसी में, लमही स्थान है ना। इनको अजायब अजायब राय के नाम से इनके जो है पिताजी विख्यात थे, डाक मुंशी के नाम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है और इनकी प्रमुख रचनाएं पूछे तो रचनाएं, रचना और लेखक तो हम आपको बहुत करवा चुके हैं, कई वीडियो इसका उपलब्ध आपको मिल जाएगा, ठीक है। इनकी जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं, गोदान हो गया, गोदान तो बहुत बार पूछा गया है, गोदान के अलावा गबन हो गया, ठीक है, गोदान हो गया, गबन हो गया, कर्मभूमि हो गया, इसके अलावा कर्मभूमि हो गया, रंगभूमि हो गया, ठीक है, करबला हो गया, करबला के अलावा सेवा सदन हो गया, ठीक है। यह सब इनकी प्रमुख रचनाएं हैं मुंशी प्रेमचंद्र जी की। क्वेश्चन नंबर 85 है और ये 85 वाला क्वेश्चन कह रहा है कि हमको भी थोड़ा बता दो। उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त भ्रष्टाचार विरोधी प्राधिकरण का पद कब सृजित किया गया था? तो सही जवाब हो जाएगा 1975, 1975 में इसको किया गया था। क्वेश्चन नंबर छियासी है, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण किस बादशाह ने करवाया था? तो देखिए UP पुलिस की बात करें तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को रिजेक्ट यानी कि शायद दोनों आंसर यहाँ पर किया गया था, तो इसका हम आपको सही जवाब बता दे रहे हैं क्या होगा। देखिए देखिए फर्रुखाबाद की पहले बात कर लें, देखिए फर्रुखाबाद किया है ना, तो फर्रुखाबाद का अगर कभी पूछ दे कि स्थापना किसने किया था, तो एक मोहम्मद, ठीक है, मोहम्मद खान बंगश नाम का इंसान था, इसी ने फर्रुखाबाद की स्थापना किया था, नवाब मोहम्मद खान बंगश ने 1714 ईस्वी में, ठीक है। और जो है कि फर्रुखाबाद का नाम, ठीक है, फर्रुखाबाद का नाम मुगल बादशाह फर्रुखसियर के नाम पर रखा गया था, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मुगल घाट का निर्माण किस बादशाह ने करवाया था। तो बादशाह की बात करें तो यहाँ पर नवाब मोहम्मद बंगश खान ने कराया था, लेकिन यहाँ पर आंसर सही नहीं होगा कोई भी, ठीक है।
निम्न में से किस लोक नृत्य का आयोजन बुंदेलखंड क्षेत्र में फसल कटाई के समय किया जाता है? तो फसल कटाई के समय किसका नृत्य किया जाता है? तो सही जवाब हो जाए सत्तासी का ऑप्शन नंबर <coughs> डी, ठीक है, सैरा नृत्य किया जाता है फसल कटाई के समय। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अट्ठासी कह रहा है कि आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? कलर चेंज। तो आगरा के मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो यहाँ पर शाहजहाँ के द्वारा कराया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। 89 है, अप्रैल 2018 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्र में हरित क्षेत्र को बढ़ाने और मृदा अपरदन को रोकने के लिए निम्न में से किस योजना की शुरुआत की गई थी? तो उस समय के हिसाब से देखें तो करंट का भी क्वेश्चन बन जाता है, बाकी क्वेश्चन महत्वपूर्ण था उस समय के लिए 2018 के लिए। तो सही जवाब हो जाएगा गंगा हरितिमा योजना यहाँ पर शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, भारतीय साहित्य में आरंभिक बीसवीं शताब्दी के मुख्य हिंदुस्तानी लेखक धनपत राय। देखिए मुंशी प्रेमचंद जी की बात आ गई, तो धनपत राय को किस नाम से जाना जाता था? तो धनपत राय कोई और नहीं थे, यह कौन थे? मुंशी प्रेमचंद जी ही थे, ठीक है, इक्यानवे आता है। और महर्षि वाल्मीकि का आश्रम ब्रह्मवर्त में स्थित था, जो कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के कहाँ पर स्थित है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 91 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिठूर, गंगा नदी के किनारे बसा है। यह भी पूछ लेता है गंगा नदी के किनारे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आता है बानवे, राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के झांसी में हुआ था। झांसी कहाँ पर है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 93 है, गुप्त काल में टेराकोटा, टेराकोटा यानी कि पकी हुई मिट्टी के जो बर्तन थे, ईंटों से बना भीतर गांव मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो सबको पता है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कानपुर में स्थित है। चौरानवे क्वेश्चन, वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? विश्वनाथ मंदिर की ही बात कर रहा है, तो रानी अहिल्याबाई थी, इन्होंने करवाया था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। पूछ दे कब करवा, जो कि <coughs> कब करवाया था, तो 1780 के दौरान यहाँ पर रानी अहिल्याबाई ने, अहिल्याबाई ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छियानवे है, doctor B R Ambedkar police academy Uttar Pradesh में कहाँ स्थित है? तो इसको आप सबको भी याद कर लेना है, बी आर अंबेडकर अकेडमी, ठीक है। यह पूछता है और आपको भी होना है, मतलब जानना चाहिए, क्योंकि यहाँ इसको पहले जो है कि पुलिस के प्रशिक्षण महाविद्यालय के रूप में जाना जाता था, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश पुलिस अकादमी पूछा है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर मुरादाबाद में स्थित है।
उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल, तो यह उस समय के हिसाब से क्वेश्चन है, तो इस पर ध्यान आपको नहीं देना है, ठीक है। और बाकी वैसे देखा जाए तो वर्तमान राज्यपाल UP के कौन है, आप कमेंट करिएगा। गोदान किसके द्वारा लिखा गया है? तो गोदान मुंशी प्रेमचंद्र जी के द्वारा लिखा गया है, हमने आपको पहले ही बता दिया है। मुंशी प्रेमचंद्र, गबन, गोदान, सेवा सदन, मंगलसूत्र, ठीक है। मंगल, देखिए इसको याद रखिएगा, मुंशी प्रेमचंद्र का एक रचना है मंगलसूत्र, पूछता है बार बार मंगलसूत्र, पूछता है कि मुंशी प्रेमचंद्र का कौन सा ऐसा रचना है जो कि अपूर्ण है, यानी कि पूरा नहीं हो पाया, तो अपूर्ण कौन है? अपूर्ण, ठीक है। इसका नाम क्या है? मंगलसूत्र जो है इनका अपूर्ण ही रह गया। लायन सफारी कहाँ बन रहा है? तो यहाँ पर यह बन चुका है इटावा में, यहाँ पर lion safari Etawah. Taj expressway किसको जोड़ता है? तो ताज एक्सप्रेसवे बताइए, सबको पता होगा, आगरा और ग्रेटर नोएडा के बीच में यहाँ पर जोड़ा जाता है। इसका पुराना नाम यमुना एक्सप्रेसवे। पुराने क्वेश्चन ये सब हैं। देखिए यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको कई बार घुमा फिरा के पूछ चुका है कि उत्तर प्रदेश की कभी पूछता है कि द्वितीय राजभाषा कौन सी है, कब इसको बनाया गया था, ठीक है। तो देखिए द्वितीय राज्य भाषा की बात करें, ठीक है, द्वितीय राज्य भाषा या राजकीय भाषा यह है उर्दू, ठीक है। पहली है हिंदी और दूसरी है उर्दू। उर्दू को पूछता है कि कब इसको बनाया गया था, तो इसको याद रखिएगा 1989 में अधिनियम आया था, इसी के तहत इसको उर्दू को द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया UP में। एक सौ दोवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? चलिए हम आपको नक्शा भी एक बार दिखा देते हैं। देखिए आपके सामने यहाँ पर नक्शा आ चुका है UP का। UP के सीमावर्ती राज्य कौन-कौन से हैं एक बार आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। देखिएगा इधर कौन सा पड़ जाता है, बिहार। आप यहाँ पर देख सकते हैं इधर पड़ जाता है बिहार, और यहाँ पर पड़ जाएगा बिहार के बाद यहाँ पर कहाँ गया भाई आजा, इधर पड़ता है झारखंड, इधर पड़ता है छत्तीसगढ़ और नीचे एमपी पड़ता है, और एमपी के बाद यहाँ पर राजस्थान, ठीक है, और राजस्थान के बाद इधर हरियाणा, और यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, इधर पड़ जाएगा हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर यू, यू मतलब यूके बोले तो उत्तराखंड, और हो गया, ठीक है। और इधर एक देश पड़ता है जिसका नाम क्या है, नेपाल है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आता है इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा कि सीमावर्ती राज्य है, तो आप सबको पता हो गया इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, राजस्थान जो है UP का सीमावर्ती राज्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कुंभ मेला कहाँ पर नहीं लगता है? तो कुंभ मेला के बारे में हमने आपको अनेकों बार बताया है कि कुंभ मेला उज्जैन में भी लगता है, उज्जैन में लगता है, और हाँ उज्जैन में, हरिद्वार में, इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में, वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है। ठीक है, उज्जैन एमपी में लगता है, शिप्रा नदी के किनारे। उत्तर प्रदेश का निम्न में से कौन सा मुख्य शास्त्रीय नृत्य का प्रकार है? तो 104 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कथक नृत्य कहाँ का है? UP का है, सबको पता है। 105वां है, उत्तर प्रदेश में कितने प्रशासकीय मंडल हैं? तो उत्तर प्रदेश में मंडल की बात करें तो UP में मंडलों की संख्या 18 है। ठीक है, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक है। छठवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो कि अब नहीं लिखा जाएगा, उस समय के हिसाब से पूछा था, तो अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी से थे। ठीक है, उत्तर प्रदेश का राज्य पशु कौन सा है? तो राज्य पशु पक्षी जितने भी थे सभी हमने आपको बता दिया है। राज्य पशु की बात करें तो UP का राज्य पशु कौन सा है? बारहसिंगा है। तो बारहसिंगा कहाँ गया भैया? हाथी, बाघ, साई, बारहसिंगा कहाँ गया? हाथी कहाँ है? बाघ भी नहीं है। UP का राज्य पशु कौन सा है? बारहसिंगा, बारहसिंगा। ठीक है, तो आप लोग UP का राज्य पशु बारहसिंगा है। और पक्षी की बात कर ले तो पक्षी सारस है, जिसको क्रौंच भी कहा जाता है। और राजकीय वृक्ष की बात करें तो राजकीय वृक्ष कौन सा वृक्ष है? अशोक का वृक्ष है राजकीय वृक्ष। और राजकीय पुष्प की बात करें तो पलाश। ठीक है, यह सब राजकीय हैं। क्वेश्चन नंबर आता है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो UP का सबसे बड़े ज़िले की बात करें तो अपना खीरी है, लखीमपुर खीरी। क्षेत्रफल की बात करते हैं तो भारत के क्षेत्रफल का UP सात दशमलव तीन तीन परसेंट है, हमने आपको बता ही दिया है। और इसके अलावा क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य यदि पूछे तो राज्य में आप सबको पता है कि राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। उसके बाद राजस्थान के बाद कौन सा है? एमपी है। एमपी के बाद एमएच यानी कि बोले तो महाराष्ट्र है। और UP का स्थान चौथा आता है, चौथा आता है। ठीक है, UP पूरे भारत में चौथे नंबर का बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से, जनसंख्या में तो नंबर वन है हम। एक सौ दसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान अवस्थित है? तो कानपुर में स्थित है प्रौद्योगिकी संस्थान, बोले तो आईआईटी। ठीक है, 2008 में इसको आईआईटी का दर्जा दे दिया गया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नेक्स्ट आता है दोस्त, और यह क्वेश्चन पूछ रहा है कि सांस्कृतिक कार्यक्रमों में कौन सा एक उत्तर प्रदेश की विशेषता नहीं है। तो उत्तर प्रदेश की विशेषता की बात कर दिया है ना, तो देखिए UP में तो रसिया भी होता है, ठीक है, रसिया, कव्वाली, स्वांग भी होता है, लेकिन जो बिहू है यह होता है असम में, ठीक है। तो असम की बहू या फिर असम की बिहू ऐसे याद रख सकते हैं, तो असम में होता है, तो नहीं है कि तो पूछा है तो बिहू सही हो जाएगा। कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में अट्ठारह प्रशासकीय मंडल हैं, यानी कि अट्ठारह मंडल हैं, तो इनमें से एक मंडल नहीं है, कौन सा इसमें मंडल नहीं है उसको पहचानना है। तो देखिए मंडल की बात करें तो टोटल यहाँ पर UP में अट्ठारह मंडल हैं और पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट हैं। यहाँ पर मंडल में देखेंगे, ठीक है दोस्तों, अट्ठारह मंडल पचहत्तर जिला है। इसमें से जो बात करें तो आजमगढ़ भी मंडल है, आजमगढ़ मंडल में तीन आते हैं, कौन कौन से हैं? आजमगढ़ है और बाकी एक आजमगढ़ में कौन कौन सा है? आजमगढ़ मऊ बलिया, ठीक है। और गाजियाबाद यहाँ पर मंडल नहीं है, तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा गाजियाबाद। बाकी सहारनपुर भी मंडल है और इसके अलावा चित्रकूट भी मंडल है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आता है हमारा, और एक सौ तेरहवां क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन अब बचा नहीं है, पाँच छः और हैं। उत्तर प्रदेश में आयकर आयुक्त का पद का सेवा किसके बराबर है? जो आयकर आयुक्त, आयुक्त बोले तो कमिश्नर, तो आयकर आयुक्त पद सेवा में किसके बराबर है? तो यह संभागीय आयुक्त या सचिव के बराबर है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हमारा सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में पुलिस रेंजों की संख्या कितनी है, जिसमें से दो चार जिले शामिल हैं, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदहवां है, हमारा वाइट बोर्ड भाई हैंग कर रहा है, हम्म, सही है। इलाहा क्वेश्चन है, इलाहाबाद में प्रत्येक वर्ष दो से सात फरवरी तक पर्यटन विभाग सांस्कृतिक और प्राकृतिक विरासत के माध्यम से एक उत्सव आयोजन करता है, उत्सव कौन सा है? तो यहाँ पर योग महोत्सव है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में आयकर विभाग में अपर आयुक्त का पद पुलिस सेवा में किसके समान होता है? तो यह आईजी यानी कि इंस्पेक्टर जनरल के बराबर होता है, ठीक है। आईजी का फुल फॉर्म पूछ दे तो इंस्पेक्टर जनरल। बाकी पुलिस की रैंकिंग सिस्टम क्या है? शुरू में पहले कांस्टेबल आते हैं, फिर हेड कांस्टेबल आते हैं, फिर एएसआई आते हैं, फिर एसआई आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो निरीक्षक होते हैं वो आते हैं, उसके बाद डीएसपी होते हैं, एसपी होते हैं। जितने भी क्रम हैं हमने ऑलरेडी आपको बता रखा है, सब कुछ आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश का पारंपरिक शिल्प नहीं है, तो UP में क्या नहीं किया जाता है? तो देखिए UP में बात करें तो चिकनकारी भी होता है, लखनऊ फेमस है, जरदोजी भी होता है, कई ज़िले इसके लिए फेमस हैं, और संगमरमर जड़ना का भी काम होता है। तो यहाँ पर कांथे टाँके का काम, यहाँ पर कांथा टाँके या फिर कांथा कढ़ाई का कार्य उत्तर प्रदेश का पारंपरिक शिल्प नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन आ जाता है एक सौ अट्ठारह, अट्ठारहवां का रहा है एक भारतीय प्रबंधन संस्थान UP में है, यह किसमें स्थित है? तो भारतीय प्रबंधन संस्थान बोले तो आई I am, ठीक है, एक भारतीय प्रबंधन संस्थान लखनऊ में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अठारह के बाद है उत्तर प्रदेश सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो बताइए, इसमें आप लोग थोड़ा सा उलझेंगे। मुख्यमंत्री आपने लगा दिया ना, एकदम गलत जवाब टिप दिया आपने, मुख्यमंत्री नहीं होगा, संवैधानिक प्रमुख की बात किया है तो ऑप्शन नंबर राज्यपाल महोदय हो जाएंगे। बाकी वर्तमान में UP के राज्यपाल कौन है, आपसे हमने क्वेश्चन पूछ दिया, अभी आपने कमेंट नहीं किया, कमेंट जरूर करिएगा। एक सौ यहाँ पर बीसवां क्वेश्चन आता है और एक सौ बीसवां कह रहा है कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन का आरंभ निम्न में से किस वर्ष किया गया? तो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की बात करें तो इसका आयोजन किया गया था वर्ष 1988 में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी एकदम सही जवाब हो जाएगा। और किसके समय, इस समय राष्ट्रपति थे, सॉरी प्रधानमंत्री पीएम थे ना राजीव भाई, यानी कि राजीव गांधी जी प्रधानमंत्री थे उस समय के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक साक्षरता वाला प्रदेश कौन सा है? तो सबसे अधिक साक्षरता वाला प्रदेश की बात करें तो केरल भैया शुरू से ही टॉप पे रहा है, तो केरल इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। वर्तमान 2011 की जनगणना की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यह तो पूछा क्वेश्चन है उन्नीस सौ इक्यानवे, लेकिन वर्तमान की ही बात कर लें तो जो 2011 की जनगणना हो गई है तो 93.191 के परसेंट के हिसाब से यहाँ पर केरल नंबर वन पर है प्रदेश साक्षरता के बारे में, ठीक है। बाकी दोस्त यहाँ पर बात करें तो लगभग हमने बहुत सारा क्वेश्चन आपको करा दिया और एक नज़र रुके रहिए, बाकी मत, ठीक है। तो आपको यह सभी क्लास देख लेनी है, परीक्षा एकदम सर पर है, आ चुका है। आप पेपर को फोड़ने के लिए क्लास को ज़रूर देखिएगा, ज़रूर ही आपको यहाँ से फ़ायदा मिलने वाला है। बाकी हम आपसे मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।